आपको मालूम है सबसे पुअर कंट्री और इसका हैप्पीनेस इंडेक्स पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है। तो याद रखना, यदि मान लो तुमको सक्सेस ना मिले तो याद रखना इस दुनिया में जो सबसे ज्यादा अच्छी चीजें होती जो हैप्पीनेस देती है वो मैक्सिमम चीजें फ्री है। समझ में आ गया? स्लीप, ठीक है, फूड की भी जितनी जरूरत है उतनी तुम कमा ही लोगे। समझ में आ गया? ऑक्सीजन, एस्थेटिक प्लेजर, ये सब कुछ अवेलेबल है। तो इसीलिए ज्यादा परेशान मत होना, ज्यादा परेशान मत होना, ट्रस्ट करना, ट्रस्ट करना। मैं बिलियनर्स के साथ में रहा हूं, मैं ऐसे बिलियनर्स के साथ में रहा हूं, तुम अंदाजा भी नहीं लगा सकते हो। समझ में आ गया? उनके पास 6 करोड़, 8 करोड़, 10 करोड़, 12 करोड़, 15 करोड़, इस तरीके से उनके पास 20-20, 25 गाड़ियां हैं। मैं ऐसे लोगों के साथ भी रहा हूं, कई कई दिन रहा हूं। याद रखना, याद रखना, मैंने उन लोगों में एक चीज देखी है कि जरूरी नहीं है इतना सब कुछ हो तो खुश हो। याद रखना, happiness is the key to success, success is not the key to happiness. इस बात को बहुत अच्छे से याद रखना। तुम सिलेक्ट हो गए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुए तो और अच्छी बात है। क्लियर हो गया? सिलेक्ट नहीं हुए तो और अच्छी बात है, कुछ ना कुछ और अच्छा होगा, कुछ ना कुछ और अच्छा होगा। तुम हॉस्पिटल खोलना, मैंने तुमको बताया ना, अभी मैं गया था तो जब मैं नीलेश भैया के साथ में मिलने के लिए एक अंकल के पास में गया, उनके एक काका थे, तो उनने खुद बताया कहां तक पढ़े हुए हैं, छठवीं तक पढ़े हुए हैं। और आप ट्रस्ट नहीं मानोगे कि 3 उनके हॉस्पिटल हैं बड़े-बड़े। और जब वो जाते हैं ना, जब वो जाते हैं ना तो ऐसे डॉक्टर लाइन लगा के खड़े हो जाते हैं। तो अब तुम इस बात को सोचो, हो सकता है तुम्हारा ऊपर वाला तुमको वो बनाना चाहता हो। तो इसलिए इस बात को बहुत अच्छे से आप इस बात में समझना कि कोई चीज जाती है ना तो उससे बहुत बेटर वापस आती है, बहुत बेटर वापस आती है अपनी पूरी। और ऐसा कब? जब तुम मेहनत करते हो। तब तुमने मेहनत करी और तुमको नहीं मिला तो याद रखना ये ऊपर वाले के ऊपर एक कर्ज चढ़ जाता है, हमेशा याद रखना। और जब वो कर्ज लौटाता है ना तो विथ ब्याज के साथ में लौटाता है, ये बात मेरी हमेशा याद रखना। जब वो लौटाता है ना ऊपर वाला तो बहुत सारे ब्याज के साथ में लौटाता है। तुमने यदि मेहनत करी ईमानदारी से और तुम्हारा यदि नहीं हुआ जो तुम चाहते हो तो याद रखना ऊपर वाले के ऊपर कर्ज चढ़ गया। अब वो तुमको क्या करेगा, कुछ ज्यादा बढ़ा देगा, ज्यादा बढ़े देगा, सूद समेत देगा, ब्याज के साथ में देगा। तो इसीलिए इस बात को याद रखना। और इसी चीज में यदि पड़े रहोगे, रोते रहोगे तो तुम उसकी ब्लेसिंग को तुम एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहे हो। अभी मैं जैसे 4-5 दिन के करीब था, तो आप इस बात को समझना, मैं कभी मतलब एस क्लास में जाता था मेबैक में, ठीक है, कभी उनके साथ मैं एस क्लास में मेबैक में रहता था, ठीक है, कभी 6.5 करोड़ की 8 करोड़ की गाड़ी में भी रहता था, उनके साथ में घुमा हूं। और जब उसमें इतना घूमा ना तो मेरे दिमाग में आखिरी में ये आया कि यार मेरी जो गाड़ी है वो भी बुरी नहीं है, मेरी जो गाड़ी है कंफर्ट में कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं, 19-20 का फर्क है, समझ में आ गया। लेकिन बाकी जो फर्क है वो किस चीज का है, हमारे बोलना चाहिए हमारे किस चीज का, घमंड का फर्क है। तो इसीलिए इस बात को आप समझना कि हर चीज ऑलमोस्ट इक्वल कंफर्ट देती है, कोई बहुत ज्यादा इन चीजों का ऐसा फर्क नहीं पड़ता। बात समझ में आ रही है? बहुत ज्यादा ऐसा फर्क नहीं पड़ता।